बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम students, I hope you are well. So आज जो है हम अपना इंस्टेंटेनियस डिस्प्लेसमेंट को डिस्कस करेंगे, ठीक है। हमने लास्ट टाइम जो है वेव्स एंड ऑसिलेशन वाला चैप्टर जो है वो स्टार्ट किया था, ठीक है। तो उसमें जो आज का हमारा टॉपिक है वो है इंस्टेंटेनियस डिस्प्लेसमेंट, ठीक है बेटे। तो बेटे ये इंस्टेंटेनियस डिस्प्लेसमेंट क्या होती है, इससे पहले भी आपने डिस्प्लेसमेंट पढ़ा है, डिस्प्लेसमेंट क्या होता है मैंने यूनिट वन में आपको बहुत डिटेल में समझाया हुआ है, ठीक है, फोर्स एंड मोशन में। और इंस्टेंटेनियस डिस्प्लेसमेंट क्या है कि हम इंस्टेंट पे देख रहे होते हैं, इससे ये सारी डिटेल हम ऑलरेडी कर चुके हैं। लेकिन बेसिकली यहाँ पे वेव एंड ऑसिलेशन में अगर मैं आपको बताऊँ कि इंस्टेंटेनियस डिस्प्लेसमेंट की क्या डेफिनेशन बनती है, किस तरह से हम इसको देखते हैं, तो बेटे डिस्प्लेसमेंट जो होती है, वाइब्रेटरी बॉडी क्या होती है, पीरियोडिक मोशन क्या होती है, ठीक है, ये सारी चीज़ें अगर आपको अपने कॉन्सेप्ट क्लियर करने हैं तो बेटे पार्ट वन लाजमी देख लीजिएगा, ठीक है, पार्ट वन वाली वीडियो लाजमी देख लीजिएगा। ये पार्ट टू वाली वीडियो है, ठीक है, जिसमें हम अपना टॉपिक इंस्टेंटेनियस डिस्प्लेसमेंट को स्टार्ट करने लगे हैं, ठीक है। सो बेटे कॉन्सेप्ट मैंने उसमें आपके बहुत अच्छे तरीके से बना दिए थे, ठीक है। सो अगर आप लोगों ने वो नहीं देखी और डायरेक्ट ये वीडियो देख रहे हैं तो बेटे फिर मेरे लिए मुश्किल होगा आप लोग को समझाना। सो इंस्टेंटेनियस डिस्प्लेसमेंट क्या होती है, ये जो है डिस्प्लेसमेंट है एक वाइब्रेटरी बॉडी की, क्या है, डिस्प्लेसमेंट है फ्रॉम मीन पोजीशन, ठीक है। मीन पोजीशन से, जिस तरह से मैंने आपको लास्ट टाइम पेंडोलियम की एग्जांपल दी थी कि ये सिंपल पेंडोलियम है, ठीक है, ये इस ये क्या है, ये मीन पोजीशन है, ठीक है, ये और ये इस तरह से ये इसका एक्सट्रीम, एक्सट्रीम राइट है और ये क्या है, एक्सट्रीम लेफ्ट है, ठीक है, ये एक्सट्रीम लेफ्ट है, ठीक है। तो जो डिस्प्लेसमेंट है मीन पोजीशन से, ठीक है, डिस्प्लेसमेंट ऑफ अ वाई, एक वाइब्रेटरी बॉडी है, ठीक है, ये वाइब्रेटरी बॉडी है और इसकी जो डिस्प्लेसमेंट है मीन पोजीशन से, ठीक है, फ्रॉम द मीन पोजीशन, तो बेसिकली फ्रॉम वो क्या कहलाती है, इंस्टेंटेनियस डिस्प्लेसमेंट कहलाती है, ठीक है। तो इंस्टेंटेनियस डिस्प्लेसमेंट क्या है, displacement of a vibratory body from the mean position, ठीक है। और इसका अगर फार्मूला मैं आपको बताऊं तो बेटे इंस्टेंटेनियस डिस्प्लेसमेंट सेम इसको हम थीटा से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। और आपको पता है कि इसका फार्मूला क्या होगा, ये वही है जिस तरह से एंगुलर वेलोसिटी में आपने देखा था कि angular displacement divide by time, ठीक है। तो सेम ये टाइम डिवाइड में है, इज इक्वल टू उस साइड जाएगा तो मल्टीप्लाई में हो जाएगा, तो इस तरह से ये फार्मूला बन जाता है। तो ये आपने याद रखना है इंस्टेंटेनियस डिस्प्लेसमेंट का, ठीक है। अच्छा, और यहाँ पे जो है हम इसको फेज़ एंगल भी कह रहे, ये फेज़ एंगल भी कहते हैं हम इसको, ठीक है। अच्छा, तो बेटे अब जो है हम आ, ये तो आपको समझ आ गया। अब मैं आपको, मैंने आपको फार्मूला बता दिया, डेफिनेशन बता दी और किस तरह से आ, ये जो फेज़ एंगल है इसको हम थीटा कहते हैं या फेज़ एंगल भी कह सकते हैं, ठीक है। अच्छा, फ्रॉम मीन पोजीशन, ये लास्ट टाइम मैंने बताया था कि बेटे आ, फ्रॉम मीन पोजीशन जो होगी डिस्प्लेसमेंट उसके लिए कौन सा फार्मूला होता है और जब एक्सट्रीम पोजीशन से होती है तब उसके लिए कौन सा फार्मूला होता है। तो वो बच्चे जिन्होंने प्रीवियस लेक्चर अटेम्प्ट किया है तो उनको मालूम होगा कि मैम ने बताया था, मैम आपने बताया था कि जब मीन पोजीशन से वाइब्रेटरी बॉडी जो है वाइब्रेट करती है, ठीक है, सो वहाँ पे जो डिस्प्लेसमेंट होती है वो उसमें जो फार्मूला लगता है वो साइन वाला लगता है, साइन वाला लगता है, ठीक है, ये साइन वाला लगता है फ्रॉम मीन पोजीशन। और एक्सट्रीम में क्या लगता है, कॉज वाला लगता है, x equal to x naught sine theta. X naught जो है ये क्या है, एक्स, एक्स, वो है एक्सट्रीम डिस्प्लेसमेंट है, मैक्सिमम, सॉरी मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट है। क्या है ये, मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट है, जो एक्स नॉट है ये मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट है, ठीक है। तो distance equal to x is equal to x naught sine theta जब आएगा जब बॉडी जो है वो मीन पोजीशन से डिस्प्लेस कर रही होगी। अगर मैं आपको ग्राफिकली जिस तरह लास्ट टाइम मैंने समझाया था, ये, ये आपको याद ही है वाला ग्राफ जो मैंने लास्ट टाइम आपको बताया था, टाइम एक्सिस में लिया था और डिस्प्लेसमेंट को वाई एक्सिस में लिया था, और मैंने बताया था कि बेटे ये जो फेज़ एंगल है यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ये ज़ीरो से, ये फेज़ एंगल है ये ज़ीरो से स्टार्ट हो रहा है, ये ज़ीरो है, तो ये ज़ीरो से इस तरह से जो है ये इस तरह से स्टार्ट हो रहा है ना, ज़ीरो से स्टार्ट हो रहा है, तो ज़ीरो से स्टार्ट हो रहा है तो इसका मतलब कि ये यहाँ पे जो फेज़ एंगल मैंने लिया है वो ज़ीरो है, ये तो आपको यहाँ से समझ आ गया। और आप देख रहे हैं कि ये साइन थीटा को फॉलो कर रहा है, किसको फॉलो कर रहा है, साइन थीटा को। अजान हो जाए मैंने। सो, मैंने कहा कि बेटे जब इंस्टेंटेनियस डिस्प्लेसमेंट जब हम मीन पोजीशन से देख रहे होते हैं तो उसमें जो है जिस तरह से हमने लास्ट टाइम ये ग्राफ डिस्कस किया था कि एक्स एक्स पे हमने टाइम लिया था, ठीक है, और वाई एक्सिस पे हमने क्या लिया था, एक्स डिस्प्लेसमेंट ली थी, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखिए कि मीन पोजीशन से स्टार्ट हो रहा है। मीन पोजीशन से किस तरह से, जब फेज़ एंगल क्या होगा, ज़ीरो होगा, तो ये क्या है, ये मीन पोजीशन है, ठीक है। फेज़ एंगल क्या है, ज़ीरो है, तो इस तरह से ये स्टार्ट हुआ है, ठीक है, इस तरह से जा रहा है। अब मैं कह रही हूँ कि ये साइन थीटा को फॉलो कर रहा है ये वाला, क्यों कि ये साइन थीटा को फॉलो कर रहा है ये, क्योंकि आप देखें कि ये साइन थीटा अगर ज़ीरो होगा तो ये ज़ीरो हो जाएगा, और साइन नाइन्टी क्या होता है, मैक्सिमम होता है, ठीक है। तो इसका मतलब कि ये साइन थीटा को फॉलो कर रहा है, ठीक है, क्योंकि ये मीन पोजीशन पे आपको पता है कि डिस्प्लेसमेंट क्या होती है, ज़ीरो होती है, ठीक है, और एक्सट्रीम पे क्या होती है, मैक्सिमम होती है। तो साइन नाइन्टी, ठीक है, ये एक्सट्रीम है, टी वन अपॉइंट फोर, ये टी हाफ है और ये टी है, ठीक है, और ये थ्री टी बाय फोर है। बेटे ये सारी चीज़ें अगर मैं क्लियर करके, ये सारा लास्ट टाइम हमने डिस्कस किया था कि ये हमने किस तरह से किया था कि जब फेज़ एंगल ज़ीरो होगा, ठीक है, तो इसका मतलब कि ये मीन पोजीशन से डिस्प्लेसमेंट स्टार्ट हो रही है, ठीक है।
अब मैं कह रही हूँ कि मीन पोजीशन से डिस्प्लेसमेंट स्टार्ट हो रही है और साइन थीटा को फॉलो कर रहा है। मैं क्यों कह रही हूँ कि ये साइन थीटा को फॉलो कर रहा है? क्योंकि मुझे पता है कि मीन पोजीशन पे आप लोग को मैंने बताया था, ठीक है, आपको पता है कि मीन पोजीशन पे क्या होती है, डिस्प्लेसमेंट ज़ीरो होती है, ठीक है। एक्सट्रीम पे, ये एक्सट्रीम पोजीशन है, एक्सट्रीम पे जो है डिस्प्लेसमेंट वो क्या होती है, मैक्सिमम होती है, ठीक है, और पॉजिटिव में है तो पॉजिटिव मैक्सिमम होगी। इस तरह से दोबारा से जब ये मीन पे आएगी तब दोबारा से ज़ीरो हो जाएगी डिस्प्लेसमेंट, और दोबारा से जब ये एक्सट्रीम पे आएगी तब ये क्या हो जाएगी, नेगेटिव मैक्स नेगेटिव मैक्सिमम हो जाएगी, ठीक है, क्योंकि नेगेटिव एक्सेस में जा रही है, और फिर दोबारा से डिस्प्लेसमेंट ज़ीरो हो जाएगी, ठीक है। तो इस तरह से आप देख रहे हैं कि ये जो है किसको फॉलो कर रहा है कि यहाँ पे ज़ीरो है, यहाँ पे क्या है नाइन्टी एंगल है, यहाँ पे वन एटी है, यहाँ पे सेवन ट्वेंटी है और यहाँ पे 360 है। तो आप देख रहे हैं कि यहाँ पे 90 एंगल आ रहा है और 90 पे ही डिस्प्लेसमेंट मैक्सिमम है, तो इसका मतलब कि साइन 90 क्या होता है, वन, जो कि मैक्सिमम होता है, तो इसका मतलब कि ये साइन थीटा को फॉलो कर रही है, ठीक है। तो बेटे ये सारी चीज़ें मैंने लास्ट वाली वीडियो पार्ट वन में बताई थी कि जब भी बॉडी फ्रॉम मीन पोजीशन से मूव करेगी तो वो क्या होगी, कौन से फार्मूले को फॉलो करेगी, x equal to x और साइन थीटा, क्योंकि बॉडी के यहाँ से स्टार्ट हो रही है, मीन पोजीशन से स्टार्ट हो रही है, पूरा मैंने करके दिखाया। सेम अगर मैं आपको बताऊं कि जब एक्सट्रीम से स्टार्ट होती है तब कॉस थीटा लगता है। एक्सट्रीम से किस तरह से, जिस तरह से लास्ट टाइम हमने ये सारे ग्राफ डिस्कस किए थे, तो जैसे कह रही हूँ कि लास्ट वाली फर्स्ट वाली वीडियो देख लें। अच्छा, उसमें हमने देखा था कि मीन पोजीशन से बॉडी स्टार्ट हो रही थी तो साइन थीटा लग रहा था, लेकिन अब जो है बॉडी कहाँ से मूव कर रही है, एक्सट्रीम से। अब एक्सट्रीम से मूव करेगी तो ये इस तरह से बनेगा, इस तरह से, ठीक है, ये एक्सट्रीम है, ठीक है, ये ज़ीरो है और ये एक्सट्रीम से बॉडी मूव करना स्टार्ट हो रही है और एक्सट्रीम से बॉडी मूव कर रही है, और यहाँ पे जब मीन पे आती है तब दोबारा से डिस्प्लेसमेंट ज़ीरो हो जाती है, फिर एक्सट्रीम पे क्या हो जाती है, मैक्सिमम होती है, नेगेटिव मैक्सिमम, फिर ज़ीरो हो जाती है। तो इधर आप देख रहे हैं कि ये किसको फॉलो कर रहा है, ये कॉस को फॉलो कर रहा है, ठीक है। कॉस को किस तरह से फॉलो कर रहा है, क्योंकि आप देख रहे हैं ये कॉस थीटा को किस तरह से फॉलो, कॉस कॉस ज़ीरो क्या होता है, Cos zero, cos zero maximum होता है।
कपड़ा सस्ता। जाए।
कॉस कॉस मतलब एंगल अगर ज़ीरो होगा तो कॉस ज़ीरो एंगल में क्या होगा, वो मैक्सिमम आ जाती है वो वैल्यू। तो आप इस तरह से जो है, सॉरी ये मैंने थोड़ा सा यहाँ पे या ये ग्राफ आप देख रहे हैं, इसमें जो है जब ये मीन पोजीशन पे होती है इस तरह से, ठीक है, जब ये एक्सट्रीम से स्टार्ट होती है तो आप देखते हैं कि मीन पे ज़ीरो होती है, ठीक है, डिस्प्लेसमेंट, और एक्सट्रीम पे क्या हो जाती है, मैक्सिमम। तो अब ये इसका एक्सट्रीम है तो कॉस ज़ीरो जब आएगा जब भी तो मैक्सिमम होगा, तो इस वजह से ये कॉस को फॉलो करता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हमने लास्ट वाली वीडियो में बता दी थी, यहाँ पे मैंने दोबारा से रिवाइज करवा दी है, ठीक है, कि किस तरह से जब मीन पोजीशन से वाइब्रेटरी बॉडी, मैंने क्या बताया इंस्टेंटेनियस डिस्प्लेसमेंट क्या होता है कि डिस्प्लेसमेंट जो होता है फ्रॉम द मीन पोजीशन से बॉडी का, वाइब्रेटरी बॉडी का, वो होता है इंस्टेंटेनियस डिस्प्लेसमेंट। उसके मैंने दो फार्मूला, उसके मैंने एक, एक फार्मूला बताया कि फेज एंगल या थीटा जो बराबर होता है ओमेगा टी के, ठीक है। अच्छा, दूसरा उसका मैंने बताया कि जब आप लास्ट टाइम जो हमारी बात हुई थी कि displacement is equal to x x equal to x naught sine theta तब होगा जब वाइब्रेटरी बॉडी जो है वो मीन पोजीशन से स्टार्ट होना मूव करना स्टार्ट होगी, ठीक है। और थीटा की जगह हम क्या लिख सकते हैं, ओमेगा टी, ठीक है, जिस तरह से यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है। सेम जब बॉडी एक्सट्रीम से मूव करना स्टार्ट होगी तो एक्सट्रीम से मतलब इस तरह से स्टार्ट होगी, तब वो कॉस थीटा को फॉलो करेगी, ठीक है। और कॉस थीटा इस तरह से कॉस ओमेगा टी भी हम लिख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे जो फेज एंगल है वो क्या है, नाइन्टी है, क्योंकि वो नाइन्टी एंगल से स्टार्ट हो रही है, इस तरह से स्टार्ट हो रही है, नाइन्टी पे स्टार्ट हो रही है, ठीक है बेटे। तो ये सारी चीज़ें हैं इंस्टेंटेनियस डिस्प्लेसमेंट का मैंने ए टू जेड आपको सब बता दिया। उसके बाद अगर मैं आपको एक न्यूमेरिकल सॉल्व करवाऊँ, ठीक है, तो कैलकुलेट दी टाइम रिक्वायर्ड, अगर इसको थोड़ा सा अच्छा, यहाँ पे क्या है कि कैलकुलेट करें टाइम रिक्वायर्ड कितना to move from mean to half of the amplitude, ठीक है। अब ये कह रहे हैं कि वो एम्पलीट्यूड क्या होता है, मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट होता है, ठीक है। अच्छा, अब ये कह रहे हैं कि कैलकुलेट करें टाइम जो रिक्वायर्ड है टू मूव करने के लिए वाइब्रेटरी बॉडी को फ्रॉम मीन पोजीशन से, ठीक है। जैसे कि ये एक आ, ये एक मास स्प्रिंग सिस्टम है, ठीक है, और ये इस तरह से ये मीन पोजीशन पे है, ठीक है। अभी बॉडी क्या है, मीन पोजीशन पे, यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट क्या है, ज़ीरो है, ठीक है। अब ये कह रहे हैं, और ये जब बॉडी जब एक्सट्रीम पे आ जाती है, ठीक है, ये एक्सट्रीम पोजीशन है, तो ये कह रहे हैं कि जब टाइम वो टाइम कैलकुलेट करें जब बॉडी जो है वो मूव करती है कहाँ से, मीन पोजीशन से वो मूव करती है हाफ ऑफ दी एम्पलीट्यूड, ठीक है, हाफ ऑफ दी एम्पलीट्यूड मतलब ये हाफ है, ठीक है। ये जो मैं डॉट डॉट कर रही हूँ ये क्या है, हाफ है। X naught divide by two mean ये मैंने क्या कहा कि एम्पलीट्यूड क्या है, मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट है, maximum displacement from the mean position. अब मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट तो पूरा यहाँ तक होगा ना, लेकिन इसका जब हाफ, यहाँ पे क्वेश्चन में क्या क्या कह रहे हैं, हाफ ऑफ दी एम्पलीट्यूड, तो हाफ ऑफ दी एम्पलीट्यूड कहाँ तक आएगा, हाफ ऑफ दी एम्पलीट्यूड यहाँ तक आएगा, जो कि क्या है, x naught divide by two, और यहाँ पे एक्स नॉट हो जाएगा डिस्प्लेसमेंट, ये मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट है, ठीक है। तो अब यहाँ पे टाइम आपको टी वन मतलब निकालना है, ठीक है, टी वन, क्योंकि आपको ये टाइम निकालना है हाफ ऑफ दी एम्पलीट्यूड। और दूसरा क्वेश्चन देखिए, calculate the time required to move from extreme to half its. अब यहाँ पे जो, जो कह रहे हैं ना, वो कह रहे हैं कि एक्सट्रीम से वो मूव कर रही है बॉडी, एक्सट्रीम से मूव कर रही है half of the amplitude, T two आपसे निकालने को कह रहे हैं। पहले मैं आपसे कह रहे हैं कि मीन पोजीशन से वो मूव कर रही है हाफ ऑफ दी एम्पलीट्यूड, तो आपका एरो इस तरह जा रहा है। और दूसरे जो क्वेश्चन है उसमें कह रहे हैं कि एक्सट्रीम से मूव कर रही है हाफ ऑफ दी एम्पलीट्यूड, टी टू निकालना है। तो अब टी वन टी टू किस तरह से निकलता है वो हम देखते हैं, ठीक है। मैंने आपको दोनों क्वेश्चन समझा दिए हैं। अब सबसे पहले हम देखते हैं पहले वाला सॉल्व करते हैं, टी वन निकालते हैं, ठीक है। देखिए जब आप टी वन निकाल लेंगे ना, आ, आपने जिस तरह से भी मैंने डायग्राम ड्रॉ करके दिखाई थी कि टी वन ये था और टी टू यहाँ, तो आप अगर आपने टी वन निकाल लिया तो टी टू आप इजीली निकाल लेंगे, क्योंकि टोटल टाइम अगर मैं टी सपोज करूँ, ठीक है, और टी वन जो बॉडी मूव कर रही है मीन से हाफ ऑफ द एम्पलीट्यूड ये वो है, और जब extreme to half of the amplitude कर रही है तो टी वन टी टू मिल के टोटल टाइम टी बना रहे हैं, ठीक है। इस तरह से ये जो टी वन और टी टू है तो ये दोनों मिल के बेसिकली टी टोटल टाइम बना रहे हैं ना। तो अगर टी वन आपको पता होगा, ठीक है, और टोटल टाइम भी आपको पता है, तो आप इजीली टी टू निकाल लेंगे, ठीक है। तो इस तरह से भी टी टू आप इनडायरेक्टली निकाल सकते हैं। अच्छा, अब देखिए सबसे पहले पहले वाला हम क्वेश्चन सॉल्व करते हैं जिसमें है कि बॉडी मूव करती है mean to half of the amplitude, ठीक है। मीन हम टी वन निकाल रहे हैं, टी वन के लिए काम कर रहे हैं। तो अब आप देखें कि यहाँ पे बॉडी कहाँ से मूव कर रही है, मीन पोजीशन से मूव कर रही है। तो मीन पोजीशन से जब मूव कर रही है तो मैंने आपको बताया था कि जब भी मीन पोजीशन से बॉडी मूव करती है तो वहाँ पे कौन सा फार्मूला लगता है, आपको साइन थीटा वाला लगेगा या कॉस थीटा वाला लगेगा? X is equal to x naught sine theta, ठीक है, साइन थीटा, इसको आप साइन ओमेगा टी भी लिख सकते हैं, ठीक है, क्योंकि थीटा बराबर होता है ओमेगा टी के। अच्छा, क्योंकि मीन पोजीशन से बॉडी मूव कर रही है हाफ ऑफ द एम्पलीट्यूड, तो आपने डायरेक्ट वो वाला साइन थीटा वाला फॉर्मूला लगा दिया, ठीक है, और थीटा की जगह आपने ओमेगा टी लगा दिया, ठीक है। अब एक्स की जगह आप क्या लगाएंगे, एक्स की जगह आपको पता है कि हाफ ऑफ द एम्पलीट्यूड मैंने आपको खुद बताया था कि वो क्या है, x naught divide by two, क्योंकि वो क्या हो रहा है, एम्पलीट्यूड तो मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट है वो एक्स नॉट है, लेकिन हाफ जब आ जाएगा तो x naught divide by two हो जाएगा। तो आपको, आपको जो है ना एक्स भी पता है, तो सिंपल आपने फार्मूला जो है आपने ये, ये आपका फार्मूला था ओमेगा टी, ठीक है, एक्स। अब एक्स आपको पता है कि x naught divide by two है, ठीक है, और एक्स नॉट अपनी जगह और साइन ओमेगा टी। अब क्या होगा, एक्स नॉट से एक्स नॉट कट जाएगा, ठीक है, साइन इनवर्स, ये साइन थीटा है इज इक्वल टू उस साइड क्या हो जाएगा, साइन इनवर्स हो जाएगा, ठीक है, sine inverse divide by half, ये किसके बराबर होता है, थर्टी डिग्री, ठीक है। तो आपने क्या लिखा, थर्टी डिग्री, या आप इसको लिख सकते हैं पाई बाय सिक्स। ये मैंने आपको लास्ट टाइम बताया था कि ये आपने याद रखना है कि थर्टी किस pi point six pi point twelve जो वैल्यूज़ बताई थी, ठीक है। तो ये आपका ओमेगा टी लिख लें या आप इसको फेज एंगल भी लिख सकते हैं। तो अगर एमसीक्यूज में यहाँ पे आपसे टाइम पूछा है, लेकिन अगर आपसे पूछा होता कि फेज एंगल बता दें, ठीक है, तो आपने डायरेक्ट क्या बताना था, थर्टी डिग्री या पाई पाई पॉइंट सिक्स, ठीक है। लेकिन यहाँ पे आपसे टाइम पूछा है, मतलब अब आपने टाइम निकालना है, ये टी जो है ना। अब आप क्या करेंगे, ओमेगा आपको पता है कि किसके बराबर होता है, टू पाई अपॉन टी के, यहाँ तक मैंने आपको सॉल्व करवा दिया है, ठीक है। अब मैं आपको यहाँ से अगर फेज एंगल पूछा जाता है तो डायरेक्ट आपका ये आंसर होता है, लेकिन आपसे टाइम पूछा जा रहा है तो आपको पता है कि ओमेगा किसके बराबर होता है, टू पाई अपॉन टी, ठीक है।
सारा
तो आपने जस्ट ओमेगा की जगह ये two pi upon T put कर दिया, ठीक है। अब पाई से पाई कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। अगर मैं आपको ये आपका आंसर आया था पाई अपॉन सिक्स, ओमेगा की जगह हमने टू पाई अपॉन टी लिख दिया, पाई से पाई कैंसिल हो गया, ठीक है। अब ये टी क्या है, मल्टीप्लाई में है, इज इक्वल टू के उस साइड क्या हो जाएगा, अब तो ये टी डिवाइड में इज इक्वल टू के उस साइड मल्टीप्लाई में हो जाएगा और ये टू सिक्स ट्वेल्व हो जाएगा और आपके पास ये टी वन निकल आया, ठीक है। तो टी वन आपके पास क्या आया, टी अपॉन ट्वेल्व आया, ठीक है। अगर आपसे टाइम पूछा है तो आपके पास ये आंसर, क्योंकि यहाँ, यहाँ पे तो आपसे टाइम ही पूछा था ना, लेकिन अगर आपसे फेज एंगल पूछा होता तो ऑप्शन अगर थर्टी डिग्री होता और दूसरा ऑप्शन फाइव पॉइंट सिक्स होता और तीसरा बोथ होता तो बोथ लगता, ठीक है। तो आपके, आपको डिग्री के साथ ये फाइव पॉइंट सिक्स का भी पता होना चाहिए कि ये किसके बराबर है, ठीक है। सर्कुलर जो मैंने आपको बताए थे सर्कुलर मोशन में, तो ये सारी चीज़ें आपने याद रखनी है। अच्छा, तो इसमें कुछ भी नहीं करना था, बस ये फॉर्मूला लगा के आपने सॉल्व करना था, ठीक है। डिस्टेंस तो आपको पता था क्योंकि उन्होंने बता दिया कि हाफ ऑफ दी एम्पलीट्यूड जो कि x naught divide by two जो कि आपने एक्स की जगह रखना था, बस पूरा वही फॉर्मूला लगा के आपने सॉल्व करना है, आपका टाइम निकल गया। फेज एंगल आपका फाइव पॉइंट सिक्स था और टाइम जो है वो टी अपॉन ट्वेल्व आया, ठीक है। अब सेम, अब अगर आपको कहते हैं कि टोटल टाइम जो है, टोटल टाइम क्या होगा, आप खुद बताएं टोटल टाइम क्या होना होगा। Total time T upon T divide by four होगा ना, टी डिवाइड बाय फोर होगा, ठीक है। जब वो एक्सट्रीम तक जाएगी तो एक्सट्रीम तक जब वो जाएगी तो T divide by four total time है ना, तो टोटल टाइम आपको पता है कि टी डिवाइड बाय फोर है। ये लास्ट वाली, लास्ट फर्स्ट वाली वीडियो देख लीजिएगा, पार्ट वन वाली, तो आपको पता है कि total time is equal to T one plus T two. T one आपने निकाल लिया है जो कि क्या है, टी डिवाइड बाय ट्वेल्व है, ठीक है। टी टू की जगह टी टू आ गया और टी आपको पता है कि टी डिवाइड बाय फोर है, ठीक है। अब ये टी डिवाइड बाय ट्वेल्व यहाँ पे प्लस हो रहा है, इज इक्वल टू के उस साइड क्या हो जाएगा,
से पानी वो
आप इसको काट भी सकते हैं, ठीक है। किस तरह से ये जब आप सॉल्व करेंगे तो आपके पास आंसर क्या आ जाएगा, टी डिवाइड बाय सिक्स, ठीक है। ठीक है, तो इस तरह से ये आपका टी टू निकल, निकल गया, ठीक है।
किलो सर्फे
तो इस तरह से भी निकल सकता है। और लग, लेकिन अगर आपको टी वन पता ही नहीं है और आपसे डायरेक्ट टी टू यही वाला क्वेश्चन दे दिया, सिर्फ आपसे टी टू डायरेक्ट पूछ रहे हैं, तो तब आप कौन सा फार्मूला लगाएंगे जल्दी से बताएं, क्योंकि यहाँ पे आपको क्या कह रहे हैं कि from extreme to the half of, मतलब एक्सट्रीम से वाइब्रेटरी बॉडी स्टार्ट हो रही है और मीन तक जा रही है, तो इसका मतलब कौन सा फार्मूला लगेगा, कॉज वाला या साइन वाला? कॉज वाला, ठीक है। आई होप कि आपने करेक्ट आंसर दिया होगा। बस कॉज वाला फार्मूला लगा के सेम आपने इसी तरह से सॉल्व करना है, ठीक है। हाफ ऑफ दी एम्पलीट्यूड की जगह mean x upon x, x naught divide by two आपने डिस्प्लेसमेंट की जगह रखना है। उस तरह से आपने कॉस इनवर्स हाफ आपको पता है कि किसके बराबर होता है, सिक्सटी डिग्री या पाई पॉइंट थ्री के बराबर। मीन फेज एंगल अगर आप फेज एंगल पूछा जाता है तो आपका इसका आंसर सिक्सटी डिग्री होता है या पाई अपॉइंट थ्री होता है, ठीक है। लेकिन आपसे टाइम पूछ रहे हैं तो आपने क्या करना होगा, ये आपका फेज एंगल का आंसर आ गया, टाइम पूछ रहे हैं, अब ओमेगा की जगह आपने two pi T, two, two pi upon T लिख दिया, पाई से पाई कैंसिल हो गया और ये टी अपॉइंट सिक्स आपका आंसर आ गया। देखिए सेम आंसर आया है, ठीक है। तो ये इस तरह से जो है सॉल्व करना होता है। आई होप कि आप लोग ये प्रैक्टिस करेंगे तो आपको ये चीज़ें आ जाएंगी। अच्छा, उसके बाद अगर आपसे ये रेशो पूछ लेते हैं, ठीक है, कि रेशो, तो आपने टी वन भी निकाल लिया, टी टू भी निकाल लिया। टी वन आपने क्या निकाला था, टी वन आपने निकाल दिया टी डिवाइड बाई ट्वेल्व, और टी टू क्या निकाल दिया, टी डिवाइड बाई सिक्स। तो इसका रेशो क्या बना, सिक्स डिवाइड बाई ट्वेल्व, जो कि क्या है one upon two, six one six, six two twelve, तो वन अपॉन टू जो है वो रेशो निकली, ठीक है। रेशो भी पूछ सकते हैं वो आपसे आंसर, ठीक है। तो ये वही डायग्राम है जो मैंने आपसे ड्रॉ करके बताई थी। पहले में वो पूछ रहे थे कि वो बॉडी जो है मीन से एक्सट्रीम तक जा रही है, हाफ ऑफ द एम्पलीट्यूड। तो हाफ ऑफ द एम्पलीट्यूड क्या होगा, एम्पलीट्यूड होता है मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट जो कि एक्स नॉट होगा, ठीक है, और हाफ जो होगा तो x naught divide by two लगा दिया आपने, ठीक है। और दूसरा सवाल जो था वो कह रहे थे कि जब वो एक्सट्रीम से मूव करती है, ठीक है, ये एरो इस तरह, जब वो एक्सट्रीम से मूव करती है टू द मीन पोजीशन, ठीक है, हाफ ऑफ द एम्पलीट्यूड, तो आपने फिर कॉज वाला फॉर्मूला लगाया, ठीक है। अच्छा, तो बस इसमें टी वन टी टू आपने इस तरह से निकाला और ये आपका आंसर आ गया। अच्छा, उसके बाद आ जाते हैं हम अपना amplitude, time period, frequency, angular frequency, ठीक है, ये सारी चीज़ें, ये सारी डेफिनेशन मैं आपको बता देती हूँ। उसके बाद फिर आ, कुछ मज़ीद डिटेल है इसके बारे में, सो स्टार्ट करते हैं। तो बेटे एम्पलीट्यूड तो अभी मैंने आपको बताया कि एम्पलीट्यूड क्या है, maximum displacement from the mean position, ठीक है। इसको आप एक्स नोट से भी शो कर सकते हैं, इसको आप ए से भी शो कर सकते हैं, ठीक है। कहीं कहीं कैपिटल ए से शो किया होगा तो आप समझ जाइएगा कि ये मैक्सिमम वो एम्पलीट्यूड को शो कर रहे हैं, ठीक है। या आपको क्या लिखा होगा, कोई भी वैल्यू दी होगी और आपको बोल रहे होंगे कि ये एम्पलीट्यूड, एम्पलीट्यूड और ब्रैकेट में कोई भी वैल्यू दी होगी, मतलब अगर आपको क्वेश्चन दिया जा रहा है, ठीक है, तो फिर आपने उसी आ, उसी अल्फ़ाबेट, उसी वैल्यू को लेके एम्पलीट्यूड वो करना है, ठीक है। मैं आपको बता रही हूँ कि एम्पलीट्यूड को हम एक्स नॉट से शो करते हैं, लेकिन कहीं कहीं ए से भी शो किया जाता है, ठीक है। तो एम्पलीट्यूड आपको समझ आ गया है कि मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट है फ्रॉम द मीन पोजीशन।
ठीक है। इस तरह से टाइम पीरियड क्या है, टाइम पीरियड जो है time required to complete one vibration, जो टाइम रिक्वायर्ड होता है ना कंप्लीट करने के लिए वन वाइब्रेशन, जिस तरह से ये सिंपल पेंडुलम है तो ये अपने मीन पोजीशन पे ये इस तरह से फिर जाता है, जब आप इसको वाइब्रेट करते हैं तो ये एक्सट्रीम राइट पे जाता है, उसके बाद पहले एक्सट्रीम राइट पे जाता है, उसके बाद दोबारा से ये मीन पोजीशन की तरफ आता है और फिर दोबारा से मीन से जाके एक्सट्रीम लेफ्ट तक जाता है, ठीक है, और फिर दोबारा से मीन पोजीशन पे आता है। तो इस तरह से पहले ये गया ऊपर तो ये इसका था टी टी, हाँ, टी, टी बाय फोर, फिर टी बाय टू और फिर ये थ्री टी बाय टू और फिर ये टी। तो इसका मतलब वन वाइब्रेशन जो कंप्लीट हुई है ना वो टी में कंप्लीट हुई है, ठीक है। एक तो ये पूरी जो है पहले ये सब कुछ मैंने बताया कि पहले जब बॉडी एक्सट्रीम तक जाती है तो टी बाय फोर हो जाएगी ना, जब ये दोबारा से आएगी, सॉरी यहाँ पे, ठीक है। तो ये सारा जो है मैंने आपको लास्ट टाइम बताया था कि जब बॉडी मीन टू एक्सट्रीम जाती है तो T, T divide by half और टी डिवाइड फोर होगी, और दोबारा से जब मीन पे आएगी तो टी डिवाइड बाय टू हो जाएगी, ठीक है। और जब दोबारा से मीन टू एक्सट्रीम लेफ्ट जाएगी तो three T divide by two हो जाएगी, और दोबारा से एक्सट्रीम लेफ्ट टू मीन आएगी तो टी हो जाएगी, ठीक है। तो ये पूरी एक वाइब्रेशन कंप्लीट हुई है, ठीक है, पूरी एक वाइब्रेशन कंप्लीट हुई है। तो टाइम पीरियड क्या है, time required to complete one vibration, ये बात याद रखनी है, वन वाइब्रेशन। और वन वाइब्रेशन आपको को पता है कि वो टी में कंप्लीट, और टी किसके बराबर होता है, रेसिप्रोकल ऑफ फ्रिक्वेंसी। अब फ्रिक्वेंसी क्या होती है, number of vibration per second. जो नंबर ऑफ वाइब्रेशन होती है ना पर सेकेंड, एक सेकेंड में कितनी वाइब्रेशन वो, वो बॉडी वाइब्रेटरी बॉडी कर रही है, तो वो क्या होती है, वो फ्रिक्वेंसी होती है। और फ्रिक्वेंसी को किस तरह से हम कर सकते हैं, frequency same reciprocal to time period होता है, ठीक है। या आप इसको एन डिवाइड बाय टी भी लिख सकते हैं, ठीक है, number of vibration in, number of vibration per second, ठीक है, इस तरह से भी लिख सकते हैं, ठीक है। अच्छा, उसके बाद एंगुलर फ्रिक्वेंसी देख लें, angular frequency same angular velocity जिस तरह से आपने देखी थी, ठीक है, two pi divide by T, ठीक है। अब आपको आ, ये पता है कि यार टू पाई जो है इसको हम फेज़ लेते हैं वाइब्रेट, मतलब waves of waves of oscillation के चैप्टर में हम इसको कह रहे हैं कि ये इस तरह से हमने थीटा देखा था, ठीक है, वेव ऑफ ऑसिलेशन हम इसे कह रहे हैं कि फेज ऑफ वाइब्रेटरी बॉडी है, और एंगुलर में हमने कहा था कि ये एंगुलर डिस्प्लेसमेंट है, यही कहा था ना angular displacement, omega theta on T जो था, या ये थीटा क्या था, ये एंगुलर डिस्प्लेसमेंट था जो कि टू पाई के बराबर था, मीन एक थ्री सिक्सटी के बराबर था, एक पूरा सर्कुलर डिस्प्लेसमेंट जो था, ठीक है। तो ये मैं वही कह रही हूँ कि ये एंगुलर डिस्प्लेसमेंट है, एंगुलर फ्रिक्वेंसी में ये एंगुलर फ्रिक्वेंसी है जिसका फॉर्मूला क्या है, टू पाई अपॉन टी। अभी जो टू पाई है ये एंगुलर फ्रिक्वेंसी, एंगुलर डिस्प्लेसमेंट था, याद है आपको, जो कि थीटा के बराबर था टू पाई, ठीक है। एक बॉडी जब सर्कुलर बॉडी में ब्रेक तो थ्री सिक्सटी के बराबर है ये टू पाई, ठीक है।
और इस तरह से हम इसको जो है वाइब्रेटरी बॉडी वेव्स और Oscillation में हम इसको क्या कहते हैं, इसको फेस कहते हैं। इसको क्या कहते हैं, फेस ऑफ वाइब्रेटरी बॉडी कहते हैं, ठीक है। तो सेम आपको एंगुलर फ्रिक्वेंसी को आप टू, ये तो बातें आपको समझ आ गई। अब मैं आपको बता रही हूँ कि एंगुलर फ्रिक्वेंसी को आप क्या लिख सकते हैं, two pi divide by T भी लिख सकते हैं और आप इसको टू पाई एफ भी लिख सकते हैं, क्योंकि रेसिप्रोकल ऑफ टाइम पीरियड क्या है, फ्रिक्वेंसी है, ठीक है। और सेम आप इसको, अ, मास स्प्रिंग सिस्टम में जो है के अपॉन एम भी लिख सकते हैं, ठीक है। और सिंपल पेंडुलम में आप इसको क्या लिख सकते हैं, जी अपॉन एल भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये सारी, सारे फार्मूलाज मैंने बता दिए हैं यही इसी एक में। और इसका जो, उम, यूनिट है वो क्या है, रेडियन सेकेंड है, ठीक है। क्या है, रेडियन सेकेंड है। अच्छा, उसके बाद हम अगर वाइब्रेशन की बात करें कि बेटे वाइब्रेशन क्या होती है, complete round trip of a vibratory body. ये तो ऑलरेडी मैंने आपको बता दी कि बेटे वाइब्रेशन क्या होती है, एक कंप्लीट राउंड, राउंड ट्रिप, ठीक है। कि पहले बॉडी ये, ये इसका मीन, ये इसकी मीन पोजीशन, तो पहले एक्सट्रीम राइट पे गई, उसके बाद ये दोबारा से मीन पोजीशन पे आई, ठीक है, दोबारा से मीन पोजीशन पे आई और फिर एक्सट्रीम लेफ्ट पे गई, ठीक है, और फिर दोबारा से मीन पोजीशन पे आई। तो ये पूरी एक वाइब्रेशन कंप्लीट होती है। ऐसे नहीं कि एक तरफ आई तो बस दोबारा से मीन पोजीशन नहीं, फिर वो दोबारा से एक्सट्रीम लेफ्ट की तरफ जाएगी, फिर वो दोबारा से आएगी, तो ये पूरी एक वाइब्रेशन कंप्लीट होती है। कंप्लीट राउंड ट्रिप जो होता है वाइब्रेटरी बॉडी का, ठीक है, वो एक वाइब्रेशन होगी, ठीक है। अच्छा, तो ये बात भी हो गई। उसके बाद मैंने जो भी आपको बताया ना, अब मैं उन सबको समराइज़ करने जा रही हूँ एक चार्ट में। तो बेटे ये सारी चीज़ें जो लास्ट, अ, फर्स्ट वाली वीडियो मैंने, अ, अपलोड की थी, तो बेटे वो लाजमी देख लीजिएगा, क्योंकि अब मैं सारी चीज़ों को समराइज़ करने जा रही हूँ। वो बच्चे जो कि डायरेक्ट ये वीडियो देख रहे होंगे तो उनको थोड़ी सी परेशानी हो रही होगी। वैसे मैंने कुछ चीज़ें रिवाइज़ करवा दी हैं, ठीक है, जबकि मुझे रिवाइज़ नहीं करवानी चाहिए थी, क्योंकि ये चैप्टर बहुत बड़ा है, ठीक है, और उसको कंप्लीट करवाने में, आ, अभी टाइम बहुत लग जाएगा मुझे। अच्छा, तो अब मैं, आ, आपको दो चार्ट दिखा रही हूँ। एक पहला मैं दिखा रही हूँ कि जब बॉडी स्टार्ट होती है मूव करना मीन पोजीशन से, और दूसरा मैं बता रही हूँ जब वो एक्सट्रीम पोजीशन से स्टार्ट होती है। तो पहले मैं आपको बताती हूँ कि वो जब वो, मीन पोजीशन से स्टार्ट होती है मूव करना, और सेम जिस तरह से मैंने आपको पेंडुलम को बताया था कि जब वो मीन पोजीशन से स्टार्ट होगी तो पहले जब वो एक्सट्रीम राइट पे जाएगी, ठीक है, एक्सट्रीम राइट पे जाएगी तो क्या होगा टाइम, टी डिवाइड टी टी हाँ टी डिवाइड बाय फोर होगा, ठीक है। तो मैंने टी डिवाइड फोर लिख दिया, ठीक है, वन अपॉइंट फोर वाइब्रेशन होगी। जब दोबारा से आएगी फिर क्या हो जाएगी, half T divide by two हो जाएगी, टी डिवाइड टू, ठीक है। और जब दोबारा से वो एक्सट्रीम लेफ्ट पे जाएगी तो फिर क्या हो जाएगी, three T divide by two हो जाएगी, ठीक है। और जब दोबारा से वो मीन पोजीशन तो टी हो जाएगी, ठीक है। ये सारे टाइम पीरियड मैंने यहाँ पे लिख दिए और ये वाइब्रेशन लिख दी, ठीक है।
बस वही आगे वाइब्रेशन लगा देना है आपने, ठीक है। तो अब मैंने टाइम पीरियड सेम मैंने एक्सट्रीम पोजीशन में भी आप सारे टाइम पीरियड और वाइब्रेशन लिख दी, ठीक है, कि पहले वो जब हुई तो वन अपॉइंट फोर वाइब्रेशन हुई, फिर वन अपॉइंट हाफ हुई, फिर थ्री अपॉइंट फोर वाइब्रेशन और फिर वन वाइब्रेशन पूरी कंप्लीट हो जाती है, ठीक है बेटे। तो ये सारी चीज़ें वही हैं जो फर्स्ट पार्ट में मैंने वो करवाई थी। यहाँ पे मैं आपको दोनों चार्ट कंपेयर करवाना चाह रही हूँ। तो मैंने टाइम पीरियड और वाइब्रेशन जब बॉडी मीन पोजीशन स्टार्ट हो रही है उसके भी यहाँ पे मेंशन कर दी है, और जब एक्सट्रीम से स्टार्ट हो रही है उसके भी मेंशन कर दी है। अब हम कंपैरिजन करते हैं। तो बेटे अगर मैं आपको बताऊँ कि यहाँ पे जो ये शो हुआ है जिस तरह से इसके ज़रिए से भी आपको मैं बता सकती हूँ। ये आ, ये देखें, ये क्या है, जब बॉडी इस तरह से जाती है ना, ये मीन टू एक्सट्रीम, तो यहाँ पे टी डिवाइड बाय फोर, ये आपने देखा था ना, जब दोबारा जब एक, अब फिर क्या होती है टी अपॉन टू, और फिर दोबारा से जब यूँ होती है फिर ये three T upon three T upon two और फिर ये टाइम पीरियड टी, इस तरह से पूरा, ठीक है। इस तरह से हमने टाइम पीरियड को देख लिया है, ये डायग्राम देख लीजिएगा, ठीक है। मैंने एक पेंडुलम के ज़रिए भी समझा दिया, इस तरह से भी आपको ग्राफ में भी दिखा दिया है। अच्छा, तो अब आप इसमें देखें कि जब टाइम पीरियड जो है, मैं यहाँ पे साफ सुथरा जो है ना ड्रॉ करके दिखा रही हूँ। जब टाइम पीरियड दूसरे कलर से थोड़ा सा, अब यहाँ पे ये ज़ीरो है, मीन पोजीशन से बॉडी स्टार्ट हुई, ठीक है, और एक्सट्रीम क्या हो जाएगा टी डिवाइड बाय फोर, ठीक है, और फिर टी डिवाइड बाय टू, और फिर ये three T divide by two और ये टी, ठीक है, इस तरह से। तो अब आप देख रहे हैं कि जब बॉडी जो है टी डिवाइड बाय फोर पे है, एक्सट्रीम राइट पे जब गई है, तो डिस्प्लेसमेंट क्या हुई बताएं, डिस्प्लेसमेंट क्या हुई? डिस्प्लेसमेंट हो गई एक्स नॉट, मैक्सिमम होती है ना ये एक्सट्रीम, ये एक्सट्रीम क्या है, एक्सट्रीम राइट पोजीशन है, तो डिस्प्लेसमेंट मैक्सिमम होगी, सॉरी डिस हाँ डिस्प्लेसमेंट मैक्सिमम होगी जो कि पॉजिटिव में होगी, क्योंकि पॉजिटिव एक्सिस में है। तो आपने देखें डिस्प्लेसमेंट ने क्या लिख दिया, पॉजिटिव एक्स नॉट, और डिस्टेंस क्या होगा, डिस्टेंस भी एक्स नॉट होगा, ठीक है, एक्स नॉट डिस्टेंस आ गया। अब मुझे बताएं टी तो टी डिवाइड बाय फोर हमने देखा। अब मुझे बताएं जब टी डिवाइड, जब वाइब्रेशन हाफ होगी, हाफ हो जाएगी, मतलब टाइम जो है टी डिवाइड बाय टू होगा, तब बताएं, तो इसका मतलब किस पॉइंट की बात की जा रही है, इस पॉइंट की। तो बेटे इस पॉइंट पे बताएं कि डिस्टेंस क्या होगा। डिस्टेंस आपने कहा कि टू एक्स नोट होगा, क्यों? क्योंकि एक एक्स नोट तो यहाँ तक हो गया और दूसरा एक्स नोट यहाँ तक हो गया, तो टू एक्स नोट क्या हो गया, डिस्टेंस हो गया, ठीक है। अब मैं पूछूंगा अच्छा ठीक है, और डिस्प्लेसमेंट क्या हो गई, आपने कहा डिस्प्लेसमेंट ज़ीरो हो गई, क्यों? क्योंकि डिस्प्लेसमेंट जो है वो जहाँ से स्टार्ट हुई थी, ये पेंडुलम था ना, ये जब एक्सट्रीम तक गया, ठीक है, तो एक्स नॉट थी इसकी डिस्प्लेसमेंट, पॉजिटिव एक्स नॉट, और दोबारा से जब ये एक्सट्रीम टू मीन पोजीशन आया तब क्या होगा इसकी displacement, positive x naught minus minus x naught क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो डिस्प्लेसमेंट क्या हो गई, जीरो हो गई, मतलब वो दोबारा से अपनी मीन पोजीशन पे आ गई, एक्सट्रीम से एक्सट्रीम राइट से दोबारा से मीन पोजीशन पे आ गई तो जीरो हो गई, ठीक है। तो इसका मतलब डिस्प्लेसमेंट क्या हो गई, टी हाफ पे, टी डिवाइड बाई टू, तो वो हाफ वाइब्रेशन पे जीरो हो गई डिस्प्लेसमेंट, और डिस्टेंस टू एक्स नॉट है, ठीक है। अच्छा, उसके बाद अगर मैं दूसरा कलर चेंज करूं ग्रीन, जिसमें मैं आपको बता रही हूँ कि थ्री अपॉइंट फोर वाइब्रेशन पे मुझे बताओ कि जब मीन टू दोबारा से एक्सट्रीम लेफ्ट पे बॉडी जाती है, ठीक है, मतलब यहाँ पे अब एक्सट्रीम लेफ्ट पे बॉडी जा रही है जिसमें थ्री अपॉइंट फोर वाइब्रेशन की बात हो रही है। तो बेटे अब यहाँ पे बताओ कि डिस्टेंस क्या होगा, तो आपने कहा कि डिस्टेंस थ्री एक्स नॉट होगा, क्योंकि एक एक्स नॉट तो ये हो गया, दूसरा एक्स नॉट ये हो गया। अब आप बॉडी यहाँ पे आ गई एक्सट्रीम, एक्सट्रीम लेफ्ट पे आ गई है, तो इसका मतलब एक एक्स नॉट ये हो गया, तो three x naught displacement, three x naught distance हो गया, डिस्टेंस। अब मैं पूछ रही हूँ कि डिस्प्लेसमेंट क्या है, तो आपने कहा है कि डिस्प्लेसमेंट एक्स नॉट है लेकिन नेगेटिव है, क्योंकि देखिए ये नेगेटिव एक्सिस में है, नीचे है, नेगेटिव वाई एक्सिस में, तो माइनस एक्स नॉट जो है क्या है, वो डिस्प्लेसमेंट आ गई, ठीक है। अब मैं आपसे कह रही हूँ कि अच्छा ये तो आपने थ्री अपॉइंट फोर वाइब्रेशन के बता दिया, सेम मुझे आप बताएं वन वाइब्रेशन का। अब आपने कहा कि अब बॉडी जो है एक्सट्रीम लेफ्ट से दोबारा से मीन पोजीशन पे आ जाती है, ठीक है, और यहाँ पे वन वाइब्रेशन कंप्लीट हो जाती है पूरी, ठीक है, वन वाइब्रेशन कंप्लीट हो जाती है क्योंकि टाइम टी में कंप्लीट हो जाती है, ठीक है। तो अब आपने देखा, अब मैं आपसे कह रही हूँ कि अब ये जो टाइम टी में एक वाइब्रेशन कंप्लीट हो गई है, अब यहाँ पे मुझे डिस्टेंस बताएं, तो आपने कहा कि एक दूसरा एक्स नॉट हो गया, दो एक्स नॉट ये, तीसरा एक्स नॉट ये, और चौथा ये, तो फोर एक्स नॉट डिस्टेंस हो गया। और डिस्प्लेसमेंट मैंने पूछी तो डिस्प्लेसमेंट आपने क्या बताई, जीरो, क्योंकि एक्सट्रीम लेफ्ट पे गया और दोबारा से मीन पोजीशन पे आ गया, ठीक है। ये माइनस एक्स नॉट थी ना डिस्प्लेसमेंट, दोबारा से जब ये मीन पे आ गया तो क्या हो गई, इसकी डिस्प्लेसमेंट दोबारा से ज़ीरो हो गई, ठीक है। तो इस तरह से आपने समझा, जब मैंने मीन पोजीशन से आपको बॉडी को पहले वन अपॉइंट फोर वाइब्रेशन पे करके दिखाया, फिर हाफ वाइब्रेशन पे, फिर थ्री अपॉइंट फोर वाइब्रेशन पे, फिर वन वाइब्रेशन पे, मैंने आपको क्या बताया, मैंने आपको डिस्टेंस बताया, डिस्टेंस की वैल्यू और डिस्प्लेसमेंट की वैल्यू बतानी चाहिए, ठीक है। और आपने देखा कि डिस्प्लेसमेंट जो है, आपने देखा कि डिस्प्लेसमेंट डिस्टेंस जो है वो बढ़ता जा रहा था, ठीक है, लेकिन डिस्प्लेसमेंट क्या थी, डिस्प्लेसमेंट जब बॉडी मीन टू एक्सट्रीम जा रही थी तब तो वो पॉजिटिव एक्स नॉट थी, लेकिन जब बॉडी दोबारा से एक्सट्रीम टू मीन आई तो ज़ीरो हो गई डिस्प्लेसमेंट, ठीक है। मीन जब बॉडी जब वन अपॉन हाफ वाइब्रेशन में दोबारा से ज़ीरो हो गई, और जब दोबारा से mean position to extreme left गई बॉडी तब क्या हो गई, माइनस एक्स नॉट हो गई, क्योंकि नेगेटिव वाई एक्सिस में गई, और दोबारा से जब मीन पोजीशन पे आई तो ज़ीरो हो गई, ठीक है। तो इस तरह से आपने नोट किया कि डिस्प्लेसमेंट क्या हो गई हमारी, वन वाइब्रेशन जब कंप्लीट होती है, वाइब्रेटरी बॉडी जब एक वाइब्रेशन कंप्लीट करती है तो वहाँ पे जो डिस्प्लेसमेंट होती है वो फोर एक्स नोट होती है। जब बॉडी जब वाइब्रेटरी बॉडी जो है स्टार्ट होती है मूव करना फ्रॉम मीन पोजीशन, ठीक है, और एक वाइब्रेशन जब वो कंप्लीट करती है तो टोटल डिस्टेंस जो है वो फोर एक्स नॉट कवर होता है और डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, ज़ीरो। तो ये बात आपने पल्ले बांध लेनी है, क्योंकि अगर आगे एमसीक्यूज आता है कि सो वाइब्रेशन का मुझे डिस्टेंस बताएं, तो आपने क्या करना है, सो वाइब्रेशन आपको दी हुई है ना, आपको पता है कि यार मैम दीना ने हमें वन वाइब्रेशन का करके दिखाया था जिसमें डिस्टेंस फोर एक्स नॉट निकली थी, तो सो वाइब्रेशन के लिए क्या होगा, सौ को सौ को मल्टीप्लाई कर दे फोर से, तो four four hundred x naught distance आ गया, और डिस्प्लेसमेंट का अगर हम निकालें तो सौ को जब हम जीरो से मल्टीप्लाई करेंगे तो ज़ीरो होगा। तो अगर आपके प्रोफेसर आपसे पूछते हैं कि अच्छा वन वाइब्रेशन का तो आप बता रहे हैं कि फोर एक्स नॉट क्या होगा, डिस्टेंस होगा और डिस्प्लेसमेंट ज़ीरो होगा, इसी तरह से आप मुझे सौ वाइब्रेशन का बताएं तो आपने कुछ भी नहीं करना, आपने डिस्टेंस के लिए क्या करना है, डिस्टेंस आपको पता है कि वन वाइब्रेशन का फोर एक्स नॉट था, ठीक है, तो सौ वाइब्रेशन का क्या होगा, हंड्रेड वाइब्रेशन का क्या होगा, हंड्रेड मल्टीप्लाई बाय फोर, जो कि क्या आएगा फोर हंड्रेड एक्स नॉट। तो ये आपका डिस्टेंस आ गया four hundred x naught, hundred vibration का डिस्टेंस आ गया और डिस्प्लेसमेंट ज़ीरो है, ज़ीरो आ गया, क्योंकि डिस्प्लेसमेंट जब हंड्रेड से ज़ीरो को मल्टीप्लाई करेंगे तो ज़ीरो आएगा। तो इस तरह से आपने, अच्छा ये कंडीशन याद रखिएगा कि जब बॉडी स्टार्ट होती है फ्रॉम द मीन पोजीशन, ठीक है, ये मैंने आपको मीन पोजीशन का करके दिखाया। सेम अगर मैं आपको, अगर वो आपसे पूछ आ, कहते हैं कि थ्री वाइब्रेशन कर रही है बॉडी, तो आपने क्या करना है, आप, आप वो आपसे कह रहे हैं कि थ्री वाइब्रेशन करती है बॉडी और बॉडी स्टार्ट होती है फ्रॉम द मीन पोजीशन, तो आप हमें डिस्प्लेस और डिस्टेंस बताएं, जल्दी से बताएं, आपका होमवर्क है ये। तो आपने क्या किया, आपने कुछ नहीं किया, आपने कहा कि वन वाइब्रेशन का फोर एक्स नॉट होता है, तो थ्री वाइब्रेशन का क्या होगा, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, तो ट्वेल्व एक्स नॉट डिस्टेंस हो गया और डिस्प्लेसमेंट ज़ीरो हो गया, ठीक है, तो ये बात हो गई। अब सेम अगर मैं आपको दूसरा आ, वो कराऊँ, जब बॉडी स्टार्ट होती है from the extreme extreme position, ठीक है, यहाँ पे आपने देखा कि बॉडी कहाँ से स्टार्ट हो रही है, मीन पोजीशन से, ठीक है, मीन पोजीशन जीरो से, लेकिन अब आप देख रहे होंगे कि बॉडी कहाँ से स्टार्ट हो रही है, एक्सट्रीम पोजीशन से। इसमें आप देख रहे होंगे कि एक्सट्रीम पोजीशन से बॉडी स्टार्ट हो रही है, बाकी सेम टाइम पीरियड और डिस्टेंस डिस्प्लेसमेंट सब सेम होगा। अब मैं आपको इसमें इसमें डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट बताती हूँ कि क्या चेंजेस आ रही है, ठीक है। तो हम देखते हैं इसमें कि क्या चेंज आ रहा है। तो इसमें आपको अगर मैं ड्रॉ करके दिखाऊँ सेम डायग्राम, ठीक है, तो इसमें बॉडी स्टार्ट हो रही है एक्सट्रीम पोजीशन से, ठीक है, एक्सट्रीम पोजीशन से स्टार्ट हो रही है, और सेम यहाँ पे हमने ये लिया अपना, अगर मैं यहाँ पे सिंपल पेंडुलम का आपको करके दिखाऊं,
दुनिया से आउट।
अच्छा बेटे, तो अब मैं आपको बताने जा रही हूँ कि जब बॉडी स्टार्ट होती है from extreme position to mean position, तो सेम हमने सिंपल पेंडुलम का अगर मैं आपको जिस तरह से मैंने आपको पहले एग्जांपल दी थी, तो अब बॉडी कहाँ से स्टार्ट हो रही है, एक्सट्रीम से स्टार्ट हो रही है, मीन पोजीशन तक जा रही है, ठीक है। तो अब आप मुझे बताएं कि क्या होगा जब वो एक्सट्रीम से मीन पोजीशन की तरफ जाएगी, तो डिस्प्लेसमेंट क्या होगी, माइनस एक्स नॉट, ठीक है, माइनस एक्स नॉट डिस्प्लेसमेंट होगी। और टाइम तो आपको पता है कि टी आप टी वन अपॉइंट फोर वाइब्रेशन के लिए देख रहे हैं, टी फोर वाइब्रेशन के लिए जो कि डिस्प्लेसमेंट माइनस एक्स नॉट आई है और डिस्टेंस एक्स नॉट आ गई, ठीक है, एक्स नॉट। अच्छा, जब one upon, one upon two vibration के लिए बताएं, वन अपॉइंट टू वाइब्रेशन के लिए क्या होगा कि जो बॉडी क्या कर रही है, दोबारा से, दोबारा से ऊपर की तरफ जा रही है, ठीक है। तो अब क्या हो जाएगी, अब जो है, सॉरी, अब बॉडी इस तरफ जा रही है, ठीक है, इस तरफ, सॉरी ये थोड़ा सा डायग्राम गलत बन गई, ठीक है। ये हम आपकी बॉडी थी, ठीक है, पहले बॉडी एक्सट्रीम टू मीन आई, तो आपने डिस, यहाँ पे वाइब्रेशन क्या थी, वन पॉइंट फोर वाइब्रेशन में आप देख रहे हैं कि बॉडी एक्सट्रीम टू मीन आ रही है, तो वहाँ पे डिस्प्लेसमेंट क्या है, माइनस एक्स नॉट, ठीक है, माइनस एक्स नॉट, और डिस्टेंस क्या है, एक्स नॉट। अब बॉडी दोबारा से मीन टू एक्सट्रीम लेफ्ट जा रही है, ठीक है, एक्सट्रीम लेफ्ट जा रही है, तो आपने देखा कि डिस्प्लेसमेंट क्या है, माइनस एक्स नॉट ये और minus, minus two x naught हो गई, ठीक है, और displacement, distance same two x naught है, ठीक है। माइनस टू एक्स नॉट क्यों हो गई, क्योंकि माइनस एक्स नॉट तो ये हुई थी और माइनस एक्स नॉट ये, दोनों सेम ही डायरेक्शन में, देखें ये भी इस तरफ से आ रहा है और वो भी उसी सेम ही डायरेक्शन में, तो माइनस एक्स नॉट ये, माइनस एक्स नॉट ये, तो ये दोनों कितने एक्स नॉट हो गए, माइनस टू एक्स नॉट हो गए, तो माइनस टू एक्स नॉट इस वजह से मेंशन है यहाँ पे, ठीक है, वन अपॉइंट टू वाइब्रेशन में, ठीक है। अब जब बॉडी थ्री पॉइंट फोर वाइब्रेशन करेगी, मतलब क्या करेगी, extreme left to mean position आएगी, ठीक है, तो तब उसका डिस्टेंस क्या हो जाएगा, थ्री एक्स नॉट हो जाएगा, ठीक है, और डिस्प्लेसमेंट क्या हो जाएगा, माइनस एक्स नॉट हो जाएगा। क्यों? क्योंकि अब वो पॉज, अ, नी, नीचे की तरफ आ रही है, मतलब पॉजिटिव एक्स नॉट में आ रही है, तो पॉजिटिव एक्स नॉट और माइनस टू एक्स नॉट तो क्या बन जाएगी, माइनस एक्स नॉट, ठीक है, इस वजह से माइनस एक्स नॉट आया है, ठीक है। और जब दोबारा mean position to extreme right जाएगी बॉडी, तब क्या हो जाएगा, पॉजिटिव एक्स नॉट, तो पॉजिटिव एक्स नॉट और माइनस एक्स नॉट तो ज़ीरो, इसका मतलब डिस्प्लेसमेंट ज़ीरो हो जाएगी और डिस्टेंस क्या है, फोर एक्स नॉट है। तो आपने देखा कि जब बॉडी स्टार्ट करती है मीन पोजीशन से मूव करना और जब बॉडी स्टार्ट करती है एक्सट्रीम पोजीशन से, तो इसमें जो डिफरेंट डिस, डिफ, वो है, क्या कहते हैं, डिफरेंट है ना, वो क्या है कि दोनों में डिस्टेंस तो फोर एक्स नॉट ही है, ठीक है, दोनों में डिस्टेंस फोर एक्स नोट ही आएगा, ठीक है, और वन वाइब्रेशन में, और डिस्प्लेसमेंट भी क्या है, ज़ीरो ही है। बस बस इसमें अगर वो आपसे पूछते हैं कि वन अपॉइंट टू वाइब्रेशन में क्या होगा तो जब ज़ीरो है, ठीक है, फ्रॉम जब बॉडी मीन पोजीशन से स्टार्ट करती है, और थ्री पॉइंट फोर वाइब्रेशन में क्या है, माइनस एक्स नोट है। और यहाँ पे आप देख रहे हैं कि जब बॉडी एक्सट्रीम पोजीशन से स्टार्ट करती है तो उसकी डिस्प्लेस उसकी जो डिस्प्लेसमेंट है वो नेगेटिव में बढ़ी जा रही है। देखें पहले माइनस एक्स नोट थी, फिर माइनस टू एक्स नोट हो गई, फिर माइनस एक्स नोट हो गई, फिर ज़ीरो हो गई, ठीक है। और इसमें आप देख रहे हैं कि पहले प्लस एक्स नॉट, फिर ज़ीरो, फिर माइनस एक्स नॉट, फिर ज़ीरो। ये ऑलरेडी मैंने आपको बहुत अच्छी तरीके से समझाया हुआ है, आई होप कि आप लोग समझ गए होंगे, ठीक है। अब वो आपसे कहते हैं, अगर आपको वो आ, देते हैं कि जब बॉडी एक्सट्रीम पोजीशन से स्टार्ट करती है मूव करना, आ, तो आप मुझे बताएं कि ट्वेंटी वाइब्रेशन के लिए उसकी डिस्प्लेसमेंट और डिस्टेंस क्या होगा। तो आपको पता है कि वन वाइब्रेशन के लिए डिस्टेंस फोर एक्स नॉट होता है, तो ट्वेंटी के लिए होगा क्या होगा, ट्वेंटी मल्टीप्लाई बाय फोर करेंगे तो एटी एक्स नॉट डिस्टेंस आ जाएगा और डिस्प्लेसमेंट ज़ीरो होगा, ठीक है। तो सेम आपने इसी तरह से सॉल्व करना है। आई होप कि आप लोग समझ गए होंगे। इंशाल्लाह नेक्स्ट जो है मैं आपको फेस पढ़ाऊँगी, ठीक है। अभी जो है टाइम बहुत हो गया है, तो इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में मिलेंगे और इन सारी चीज़ों को अच्छे से मेमोराइज़ कर लीजिएगा। ये सारी चीज़ें आपको कंफ्यूजिंग लग रही होगी, लेकिन ये कंफ्यूजिंग बिल्कुल भी नहीं है। अगर आप सही से लेक्चर ले रहे हैं, सही सीक्वेंस फॉलो कर रहे हैं, तो ये सारी चीज़ें आपकी फिंगर टिप्स पे होंगी इंशाअल्लाह। ओके, अल्लाह हाफिज़। मुझे दुआओं में ख़ास कर याद रखेगा।